किसी भी देश के समृद्ध संस्कृति के पीछे वहां का अपना एक लंबा इतिहास, साथ ही साथ विभिन्न जाति, विभिन्न धर्मों, विभिन्न समुदायों के साथ आदान प्रदान और साथ ही साथ अपने आसपास के पड़ोसी राज्यों के साथ सांस्कृतिक आदान प्रदान अहम भूमिका निभाते हैं। भारत के परिप्रेक्ष्य में अगर हम बात करें तो भारत का अतीत अगर हम देखते हैं तो वहां पर विभिन्न राज्यों के साथ सांस्कृतिक समावेशन देखने को मिलता है। तो आज इसी के परिप्रेक्ष्य में हम भारत और Sri Lanka के मध्य क्या सांस्कृतिक जुड़ाव है और किस तरह से इसको आगे बढ़ाने की कोशिश दोनों देशों के द्वारा अभी वर्तमान में की गई है और यह किस हद तक यह कारगर साबित होगा और इसके समक्ष क्या चुनौतियां हैं, इनके ऊपर चर्चा करेंगे। तो मैं सलमान सिद्दीकी आप सभी का स्वागत करता हूं drishti pcs के फैक्ट्स विद Concept प्रोग्राम में। और हमारा आज का जो टॉपिक है वह है 40 वर्ष बाद भारत Sri Lanka के मध्य नौका संचालन की शुरुआत क्यों। तो सबसे पहले वीडियो की शुरुआत करने से पहले एक बार हम रूपरेखा को देख लेते हैं और उन तमाम बिंदुओं को देख लेते हैं जिस पर आज के दिन हमारी वीडियो केंद्रित होगी। तो सबसे पहले देखेंगे कि खबर क्या है और ये खबर चर्चा में क्यों है। इसके बाद समुद्री संबंध का इतिहास देखेंगे भारत और Sri Lanka के परिप्रेक्ष्य में। इसके बाद यह जो संचालन शुरू किया गया है दोनों देशों के मध्य, इसका क्या प्रभाव होगा, साथ ही साथ इसके समक्ष क्या विभिन्न प्रकार की चुनौतियां हैं, इन चुनौतियों के बारे में बातचीत करते हुए सबसे अंत में अभ्यास प्रश्न को भी हम लोग देखेंगे जिसका उत्तर आप सभी कमेंट सेक्शन में देंगे। वीडियो की शुरुआत करने से पहले एक सूचना आप सभी साथियों को देनी है कि दृष्टि संस्थान की ओर से एमपीपीएससी के लिए जो प्रीलिम्स की कक्षाएं हैं उसकी शुरुआत 31 अक्टूबर से की जा रही है। यह करंट अफेयर्स ओरिएंटेड कोर्स होगा जो कि दृष्टि लर्निंग ऐप के माध्यम से आप सभी को ऑनलाइन मोड में उपलब्ध कराया जाएगा। इसके लिए एडमिशन ओपन हो चुके हैं, यानी प्रवेश प्रारंभ हो चुके हैं। तो इसमें प्रवेश लेने के लिए साथ ही यदि आप कोई जानकारी चाहते हैं तो इस दिए गए संपर्क नंबर पर कॉल करके आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और साथ ही साथ इस कोर्स में प्रवेश लेकर के अपनी तैयारी को आप और भी बेहतर तरीके से आगे बढ़ा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि खबर क्या है। खबर जो है इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन्ड सेक्शन से है। खबर है India Sri Lanka ferry service restarted after 40 years, opportunities and challenges. अब ये खबर चर्चा में क्यों है? खबर तो इंडियन एक्सप्रेस से है, इसके पीछे क्या मुख्य उद्देश्य है जिसकी वजह से ये खबर चर्चा में बनी हुई है। तो दरअसल 14 अक्टूबर को भारत और Sri Lanka के मध्य नौका संचालन की शुरुआत की गई है भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा।
और यह जो नौका संचालन की शुरुआत हो रही है भारत के तमिलनाडु राज्य के Nagapattinam से Sri Lanka के जो उत्तरी Jaffna है वहां पर एक स्थान है Kankesanthurai. तो यह नौका का संचालन जो है Nagapattinam से लेकर के Jaffna के Kankesanthurai तक किया जाएगा। यहां पर आप देखिए मानचित्र से, तो ये तमिलनाडु का Nagapattinam स्थान यहां पर प्रदर्शित किया गया है। और ये देखिए उत्तरी Sri Lanka का जो एक स्थान है Jaffna, और यहीं पर इसका जो उत्तरी स्थान है Kankesanthurai है, यहीं पर नौका का संचालन किया जा रहा है। और ये जो नौका संचालित की जा रही है, जिसका जिसकी शुरुआत की गई है, एक High Speed Craft है जिसका नाम Cheriyapani है। ये आप लोगों को ध्यान में रखना है, महत्वपूर्ण है। तथ्यात्मक रूप से सवाल इस पर बनाया जा सकता है कि भारत और Sri Lanka के मध्य जिस High Speed Craft के माध्यम से नौका संचालन की शुरुआत की गई है उसका नाम निम्नलिखित में से क्या है। चार जहाजों का नाम दे देगा और आपको सही उत्तर चुनना होगा, तो सही उत्तर होगा Cheriyapani. तो मोटे मोटे तौर पर आप सभी को समझ में आ गया होगा कि यह खबर सुर्खियों में क्यों है, चर्चा में क्यों है, जिसकी वजह से हमने इसे आज के टॉपिक में शामिल किया है। अब यहां पर अगर देखें भारत और Sri Lanka के मध्य जो भी समुद्री संबंध रहे हैं तो उनको एक बार देखें तो वर्ष 1900 के दशक में ही दोनों देशों के मध्य Indo-Ceylon Express या Boat Mail की शुरुआत की गई थी, जो 1982 तक थुथुकुडी बंदरगाह के माध्यम से यह तमिलनाडु में स्थित है। इसे पहले तूतीकोरिन के नाम से भी जाना जाता था। तो इस बंदरगाह के माध्यम से वर्ष 1982 तक चेन्नई और कोलंबो के मध्य यात्राएं संभव रहती थी, यानी कि यहां इन दोनों के मध्य इस बंदरगाह के माध्यम से नौका का संचालन किया जाता था। इसके अलावा इन दोनों स्थानों के मध्य लोगों की आवाजाही होती थी। लेकिन जब Sri Lanka में गृह युद्ध की शुरुआत हो गई तो इसे बंद कर दिया गया। अब गृह युद्ध के बाद अगर हम बात करें तो वर्ष 2009 के बाद एक बार फिर से दोनों देशों के मध्य इस तरह की सुविधाओं को शुरुआत करने का प्रयत्न किया गया, लेकिन जो प्रतिक्रिया रही वो रिस्पॉन्स अच्छा ना आने की वजह से इसकी शुरुआत बहुत अच्छे ढंग से नहीं की जा सकी और अभी फिर से दोनों देशों के मध्य इसकी शुरुआत की गई है। किसके माध्यम से की गई है, वो जहाज क्या है? Cheriyapani. कहां से कहां तक? तमिलनाडु के Nagapattinam से Sri Lanka के Jaffna के Kankesanthurai तक इसका संचालन किया जा रहा है। अब यहां पर देखिए कि जो Sri Lanka में गृह युद्ध की शुरुआत हुई और गृह युद्ध की जो समाप्ति हुई, तो गृह युद्ध के से पहले एक बहुत ही लोकप्रिय मार्ग था ये धनुषकोडी से Talaimannar तक। Talaimannar जो है Sri Lanka में स्थित है। अगर धनुषकोडी की हम बात करें तो रामेश्वरम और Talaimannar के मध्य धनुषकोडी स्थित है। तो यहाँ पर धनुषकोडी तक जो यात्रीगण होते थे Boat Mail के माध्यम से जाया करते थे। फिर यहाँ पर कोयले की भाप से चलने वाली जो नौका होती थी वहाँ पर यात्रियों का स्थानांतरण कर दिया जाता था और फिर आगे की जो यात्रा होती थी वो नौका के माध्यम से Talaimannar तक होती थी, जो तकरीबन दो घंटे का समय लेती थी यात्रियों को Sri Lanka यानी Talaimannar तक पहुँचाने में। तो ये पूरा का पूरा एक तरह से इतिहास रहा है। 2009 में जब युद्ध की समाप्ति होती है तो एक बार फिर से इस तरह की सेवाओं के संचालन पर बात की जाती है। एक समझौते पर हस्ताक्षर भी किया जाता है वर्ष 2011 में, लेकिन जो रिस्पांस रहती है, जो फीडबैक रहता है वो बहुत अच्छा नहीं रहता है, तो इसे आगे नहीं बढ़ाया गया था। लेकिन एक बार फिर से पर्यटन को बढ़ावा देने, साथ ही साथ बुनियादी ढांचे को और मजबूती प्रदान करने के लिए, साथ ही साथ जो दोनों देश के क्षेत्रीय व्यापारी हैं उनको लाभ हो सके, इन तमाम पहलुओं पर ध्यान देते हुए दोनों देशों की सरकार के द्वारा अब इसकी शुरुआत एक बार तकरीबन 40 वर्षों के बाद फिर से की जा रही है। तो अब इस, इसका क्या प्रभाव पड़ेगा दोनों देशों के बीच, तो उस पर अगर हम नजर डालते हैं तो सबसे पहले एक तरह से आवाजाही के लिए परिवहन का विकल्प प्रदान करेगी ये सेवा। इसके साथ ही साथ तटीय क्षेत्रों में धार्मिक पर्यटन को भी बढ़ावा मिलेगा। अगर धार्मिक पर्यटन की दृष्टि से अगर हम बात करें तो तमिलनाडु में Nagapattinam, Nagore, Velankanni, Thirunallar जैसे भारतीय तीर्थ केंद्रों, इसके अलावा तंजावुर, मदुरै और तिरुचु जैसे मंदिरों के शहरों में श्रीलंकाई पर्यटकों की आमद को देखने की उम्मीद है। यानी कि इस नौका संचालन सेवा की शुरुआत होने के बाद ये जो स्थान है, यहाँ पर जो श्रीलंकाई पर्यटक हैं उनकी भीड़ आने की आशंका यहाँ पर की जा रही है। और निसंदेह रूप से जब श्रीलंकाई पर्यटक यहाँ पर आएँगे तो यहाँ पर लोगों को रोजगार भी मुहैया हो सकेगा, साथ ही साथ जो भारत के एक तरह से पर्यटन है उसको भी बढ़ावा मिलेगा। पर्यटन में भी विशेष रूप से जो धार्मिक पर्यटन है उसको भी बढ़ावा मिलेगा। और निसंदेह रूप से जब दोनों देशों में आवाजाही बढ़ जाएगी तो सांस्कृतिक आदान प्रदान भी होना स्वाभाविक सी बात है। इसके अलावा क्षेत्रीय वाणिज्य और व्यापार में भी बढ़ावा देखने को मिलेगा। दोनों तटों यानी कि जो Nagapattinam है और साथ ही साथ जो यहाँ पर Jaffna है, तो वहाँ पर जो स्थानीय व्यापारी हैं उनको भी लाभ होने की उम्मीद देखी जा रही है। इंफ्रास्ट्रक्चर के मैंने बारे में बताया ही कि जब यहाँ पर दोनों देशों के मध्य इस तरह की सेवाओं की शुरुआत होगी और इसमें वृद्धि होगी तो निसंदेह रूप से जो ये बंदरगाह वाले स्थान है यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट होना स्वाभाविक सी बात है। और इसी को ध्यान में रखते हुए अभी हाल ही में Nagapattinam बंदरगाह को केंद्रीय विदेश मंत्रालय से 8 करोड़ रुपए के फंड के साथ अपग्रेड भी किया गया है। तो इसका एक प्रत्यक्ष प्रभाव अभी से ही देखने को मिल रहा है कि इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए केंद्रीय विदेश मंत्रालय के द्वारा Nagapattinam बंदरगाह को 8 करोड़ रुपए का फंड एलोकेट करके इसको अपग्रेड किया गया है। अब यहाँ पर कुछ चुनौतियां भी देखने को मिलेंगी, जैसा कि मैंने पहले ही आपको जिक्र किया, बताया कि जो शुरुआत की गई थी गृह युद्ध के बाद वर्ष 2009 के बाद और 2011 में जब एक समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे, लेकिन खराब प्रतिक्रिया की वजह से उन सेवाओं को बंद करना पड़ा था, वो उतनी प्रभावी और कारगर ना रही। तो उस तरह की चुनौतियों का सामना यहां पर भी करने को मिल सकता है। तो सबसे पहले यहां पर देखेंगे कि ये जो सेवाएं शुरू की गई हैं इनका संचालन किस प्रकार से किया जाएगा। हमने यह सेवा तो शुरू कर दी, पर यह अश्योरेंस नहीं है कि जो यात्री है, जो व्यापारी है, वो कहां से आएंगे, कितनी मात्रा में आएंगे। इसके अलावा यह जो सेवा दी जा रही है इसके लिए टिकट की बात करें तो वो काफी महंगा है। साथ ही साथ जो टिकटिंग सिस्टम है उसमें भी तकनीकी रूप से काफी गड़बड़ियां देखने को मिल रही है। तो किराया जो है लगभग छिहत्तर सौ सत्तर रुपए है और यह जो नौका संचालन की शुरुआत की जा रही है इसमें 150 यात्री एक बार में जाएंगे, यानी कि इस जहाज की जो कैपेसिटी है 150 यात्री को ले जाने की है। अब यहां पर जो किराया है वो काफी महंगा है, साथ ही साथ खराब टिकटिंग सिस्टम है। इसके अलावा जो Shipping Corporation of India है जो इस सेवा को सपोर्ट कर रही, जिसके माध्यम से इस सेवा का संचालन किया जा रहा है, तो इसकी 10 दिनों के लिए हर दिन सेवाएं चलाने की शुरुआती योजना को सप्ताह में 3 बार संचालित करने के लिए पुनर्निर्धारित किया गया है। यानी कि शुरुआती दौर में ही हम देखें तो इसको विभिन्न प्रकार की चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। तो यह सेवा इतनी आसान नहीं होने वाली है। इस तरह की चुनौतियां आगे आएंगी और अभी कुछ ऐसी भी चुनौतियां आ सकती हैं जो कि अभी हम सोच भी नहीं सकते हैं। तो निसंदेह रूप से इन चुनौतियों को या इन चुनौतियों से जुड़े हुए जो भी मुद्दे हैं उनको ध्यान में रखते हुए इन सेवाओं को और भी अधिक प्रभावी बनाना है। साथ ही साथ दोनों देशों के जो भी लोग हैं उनमें एक दूसरे को हमें विश्वास जताना पड़ेगा। साथ ही साथ जो क्षेत्रीय व्यापारी हैं उनको विभिन्न प्रकार की अतिरिक्त सुविधाएं भी देनी पड़ेंगी, जिससे कि दोनों देशों के मध्य जो व्यापार है उसको बढ़ावा मिल सके। तो निसंदेह रूप से ये चुनौतियां रहेंगी सामने ही। और अब इस वीडियो के अंत में सवाल देख लेते हैं जो कि प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से आप सभी के लिए महत्वपूर्ण होंगी। तो प्रश्न है, High Speed Craft Cheriyapani Nagapattinam से निम्नलिखित में से किस स्थान तक जाएगी? विकल्प है Kankesanthurai, Thirunallar, Talaimannar, पोर्ट हम्मेनहैल। ये तो एक प्रश्न रहा। दूसरा सवाल है, रामेश्वरम एवं Talaimannar के मध्य स्थित है।
एगमोर, पालमपिड्डी, धनुषकोडी, Kankesanthurai. तो इन दोनों के मध्य निम्नलिखित में से कौन सा स्थान स्थित है ये आपको बताना है। इन दोनों प्रश्न का क्या सही उत्तर होगा, इसका उत्तर आप सभी कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। यदि कोई आपकी क्वेरी है, कोई सुझाव है तो आप सादर आमंत्रित हैं। तो मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद।